Hello students, welcome to ixamBee. Students, CAT level, Mains level, PO Mains की जो हाई लेवल क्वेश्चंस है उसकी सीरीज में आपका स्वागत है। आज से पहले बहुत सारी वीडियोस हम इस चैनल पे BankBee पे लेके आए हैं फॉर CAT Level. बेसिकली जो Mains के अंदर PO Mains, SBI PO, IBPS PO Mains के अंदर जो डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स आती हैं, जो जनरली कहीं पे आपको मिलेंगी नहीं इस तरह के सवाल, तो वैसे क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये सीरीज हर रोज शाम को 5 बजे आपको मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश की वीडियोस यहाँ पे इस चैनल पे मिलती हैं। सो, पहले हमने काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, सिंप्लीफिकेशन, क्वाड्रेटिक, एलिगेशन मैंने इसी वीक कराया है। सो, एलिगेशन का दिस इज सेकंड पार्ट। आइए कुछ और हाई लेवल क्वेश्चन करते हैं Mixture के ऊपर, Mixture & Solution के ऊपर। तो आइए लेट्स सी। सो ये है हमारा आज का पहला question. There are three mixtures A B C. Mixture A contains 11% of water and B contains 16% of water. दोनों में आपको वाटर का परसेंटेज दिया होगा। And if A and B are mixed, if A and B are mixed, then the resultant mixture becomes, then the resultant mixture contains 13% water. While if B is mixed with C, which contains 23% water, so that the resultant mixture contains 19% water, right? So if B and C are mixed, तो फिर जो फाइनल बनता है उसमें 19% वाटर। A और B में जब मिक्स होता है तो 13% पानी निकलता है, B एंड C जब मिक्स होते हैं तो 19% वाटर बन जाता है। Now if these all mixture are mixed in a jar and then 37 ml water is also added, find the total volume of water present in the jar if the initial mixture C contains 69 ml water. तो ये क्वेश्चन A और B को मिलाए तो इतना वाटर मिलता है, B और C को मिलाए तो इतना वाटर मिलता है, और इंडिविजुअली सबका वाटर परसेंटेज आपको पता है। एंड फाइनली इन तीनों को मिक्स किया गया एक जार में, देन 37 ml इसके अंदर वाटर और ऐड किया गया, और जब हमने मिक्स किया था तो क्या देखा कि C के अंदर 69 ml वाटर मौजूद था। ठीक है, चलिए अब इसमें हम एलिगेशन का यूज करेंगे क्योंकि हमें इंडिविजुअली भी उनका वाटर कंटेंट पता है और उनको मिक्स करके जो रिजल्टेंट आ रहा है उसका भी वाटर कंटेंट पता है। तो देखिए हमारे पहले क्या दिया हुआ है, यहाँ पे A का जो वाटर है वो है 11%, बी का जो वाटर परसेंटेज है वो है 16%। इन दोनों को जब मिक्स करते हैं तो फाइनली जो मिक्स करते हैं तो 13% वाटर है। इस पे सिंपली एलिगेशन लगा दो, आपको रेशो मिल जाएगा किस रेशो में आपने ए को बी के साथ मिक्स किया हो। सो ये वाला गैप है 3 और ये वाला गैप है 2, दैट्स इट। सिमिलरली जब बी और सी को मिक्स किया तो बी का जो वाटर है वो तो 16 था, सी का जो वाटर है वो 23 है, और इसको मिक्स कर रहे हैं तो वाटर 19% आ रहा है। तो ये रेशो क्या आया अगर आप देखें तो 4 रेशो 3, 4 रेशो 3। ए और बी का रेशो आपको मालूम है, बी और सी का रेशो भी आपको मालूम है। क्या हम तीनों का रेशो निकाल सकते हैं? बिल्कुल। उसके लिए आप बी को सेम कर सकते हैं, तो इसको डबल कर देते हैं, ये 4 हो जाएगा। तो ए की वैल्यू डबल करके 6 हो जाएगी, बी की वैल्यू डबल करके 4 हो जाएगी, और जब बी 4 था तो सी यहाँ पे 3 था। ये आपका तीनों का रेशो आ गया। ए बी सी आप तीनों मिक्स करेंगे तो इसी रेशो में मिक्स करेंगे, ये आपको मिल गया। ठीक है, अब आपको दिया क्या हुआ कि सी के अंदर 69 एम एल आपने वाटर देखा है। आपको मालूम ये भी है कि सी का परसेंटेज वाटर कितना है, 23। आप फिर अब पता कर सकते हैं कि सी टोटल कितना था, क्योंकि 23% अगर उसमें वाटर है और वो 69 एम एल है तो ये कैंसिल कर दो, 1% की वैल्यू आ गई 3 एम एल, यानी कि पूरा सी अगर 100% निकालेंगे तो वो 300 एम एल आ जाएगा। और अगर सी मिल गया कितना था तो ए और बी भी मिल जाएगा। मतलब अगर ये 300 है तो 100 से इंटू हो रहा है ना, तो पहला वाला भी 100 से इंटू होगा, दूसरा वाला भी 100 से 100 से इंटू होगा और तीसरा वाला भी 100 से इंटू होगा। अब फर्स्ट वाले में 11% वाटर था, देखिए सेकंड वाले में 16% वाटर है और थर्ड वाले में 23% वाटर है। हमसे इसने पूछा है कि वाटर कंटेंट कितना है सबका मिला के, find the total volume of water present in jar, इसलिए मैं सबका वाटर निकाल रहा हूं। ये तो टोटल था, तो पहले में वाटर आ गया 66 एम एल, दूसरे में 64, तीसरा तो 69 दे ही रखा था, और इन तीनों को जब मिक्स किया था ना तो 37 अलग से भी वाटर ऐड किया था, वो भी ऐड कर दो। तो बस इसको ऐड करके आपको आंसर मिल जाएगा। 6 and 4 10, 10 and 16 26, 6 6 6 18 and 2 20 and 3 236 M L. M L में दिया था तो एम एल में आंसर हो जाएगा। वेरी सिंपल, थोड़ा लेंदी था लेकिन आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। पहले ए और बी का वाटर दिया है, मिक्सचर का भी दिया है, उसका रेशो आ गया। फिर बी और सी का वाटर पता है, मिक्सचर का भी पता है, उनका रेशो आ गया। अब दोनों का रेशो पता है, ए बी और बी सी, तो तीनों का रेशो निकाल लिया।
और सी में जो वाटर कंटेंट है वो आपको वैल्यू भी दे रखी है, तो सी टोटल पता चल गया। अगर सी टोटल पता चल गया तो ए और बी के भी टोटल पता चल गए। फिर उनका वाटर चाहिए तो निकाल लिया और थोड़ा सा वाटर एक्स्ट्रा ऐड किया है, सब मिला के आंसर आ गया। समझ में आया? लैंग्वेज को पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, राइट। अगला सवाल देखते हैं, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या है question? A container contains a mixture of liquid A and B in the ratio 12 ratio 13. ठीक है, some amount of the mixture have been withdrawn and some amount of the liquid C is added. कुछ तो इसमें से निकाला है लेकिन उसकी जगह C को ऐड किया था। A और B 12 रेशो 13 में कुछ निकाला, पता नहीं कितना निकाला, और C एक नया ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद ये रेशो बन जाता है इन तीनों का 24, 26, 29। अच्छा, जब आपने ऐड किया आफ्टर एडिंग लिक्विड सी, तो total amount of the mixture is 10 litre less than the initial amount of mixture. एक ये दिया हुआ है कि ऐड करने के बाद जो अब टोटल बना है ना वो पहले वाले टोटल से 10 लीटर कम है। ठीक है, और क्या दिया हुआ है? If amount of liquid A taken out from container is 146 less than the amount of liquid C added to container. So जितन, अगर ये जो A में आपने ऐड किया है ये 146 लेस हो जितना C में आपने ऐड किया था, तो find the amount of liquid B initially in the container. तो चलिए इस सवाल को करते हैं। सबसे पहले हमें शुरू का जो रेशो दिया हुआ ना ए और बी का, वो 12 <coughs> और 13 दिया हुआ है। तो लेट कर लीजिए कि आपके पास जो ए है वो 12x था और बी 13x था, तो टोटल कितना हुआ आपके पास 25x। अब इसमें से आप कुछ निकाल रहे हो, इसमें से कुछ अमाउंट निकाल रहे हो, हमेशा उसे भी ऐसा ही नंबर लेट करो, लेट करो कि निकाल रहे हैं 25y। अब जिस रेशो में ये पड़ा है उसी रेशो में ये निकलेगा, तो 12y पहले में से निकलेगा और 13y दूसरे में से निकलेगा। टोटल कितना निकाला मैंने अज्यूम किया 25y। अब C हमने इसमें ऐड कर दिया, C हमने इसमें ऐड कर दिया, C पता नहीं कितना है, लेट से वो Z है। ठीक है, अब इनका जो रेशो बन जाता है वो 24, 26, 29 बन जाता है, राइट। तो मान लेते हैं पहले वाला 24 के है, दूसरे वाला 26 के है, क्योंकि इनका रेशो पता है तो एग्जैक्ट तो नहीं ले सकते बट के लगा के ले सकते हैं। तो इन तीनों का रेशो है 24, 26, 29। तो मेरे को ये रिलेशन मिल गया।
अब आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। After adding C the total amount of new mixture is 10 litre less than the initial amount of mixture. अब देखो इनिशियल अमाउंट कितना है, अगर आप देखो तो ये था 25x और टोटल अभी कितना है 24k, 26k और 29k। इनको ऐड करो k वालों को, तो अभी तीनों का Mixture है 79k प्रेजेंट, 24, 26, 29। ये जो Mixture है ये total amount of the Mixture से इनिशियल वाले से 10 कम है। इनिशियल वाला कितना था 25x से 10 कम है। ये मेरे पास एक और इक्वेशन आ गई, <coughs> ये भी है दोनों, ये भी है और एक तीसरी ये आ गई, ठीक है। अब एक और दिया हुआ है the amount of liquid A taken out, जो ए आपने निकाला था मतलब 12y, ये भी दिया हुआ है क्या कि ये 146 कम है किससे, सी जितना ऐड किया था, सी कितना ऐड किया था वो के वाला ले लेते हैं हम, 29k से कितना कम है 146। अब इन सबको यूज करके आपको कहीं किसी तरीके से x, y और k जो भी इसमें है वो सारे निकाल दें। और फाइनली आपको क्या बताना है, अमाउंट ऑफ बी इनिशियली, मतलब 13x निकालना, x है जिससे 13x निकलेगा, बात खत्म। तो इनको सॉल्व करना है। देखो अगर ये पहली इक्वेशन को मैं सॉल्व करूं, इसमें 12 डिवाइड कर देते हैं सब में, तो x माइनस वाई का वैल्यू आ गया 2k। ये पहली इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके आ गया। अब देखो ये x y में k में है, ये x और k में है, ये y और k में है, तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, तो सॉल्व हो जाएगा, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। एक काम करते हैं, इनमें अगर आप देखें k को सेम करना डिफिकल्ट है, लेकिन x और y को सेम करना थोड़ा आसान लग रहा है। और x और y को सेम करके यहां पुट कर देंगे। <coughs> जैसे देखिए 25 और 12 को सेम करते हैं तो 25 वाले को क्या करते हैं 12 से इंटू कर देते हैं और 12 वाले को 25 से इंटू कर देते हैं, ठीक हो जाएगा सॉल्व। तो 12 इंटू सेवेंटी नाइन कितना आएगा, 12 नाइन जा 108, 10 रह गया, 12 सेवन जा <coughs> सॉरी 84 एंड 10 94 इक्वल टू 12, यहां भी मल्टीप्लाई करिए 300x माइनस 120, ये एक इक्वेशन बन गई। इसको 12 से इंटू करिए 25 से, 300y, 25 को यहां करिए 29 9, 25 into 9 225 and 25 into 2 50 and 2 725 के हो जाएगा ये शायद, और माइनस में है 146 इंटू 25।
अब देखिए यहाँ से भी 300x की वैल्यू निकालिए और यहाँ से 300y की वैल्यू, और वो यहाँ पुट करिए। पहले इसको भी 300 से इंटू कर देते हैं, तो ये हो जाएगा 300x minus 300y is equal to 600k। दोनों तरफ 300 से इंटू कर दिया। अब 300x मुझे यहाँ से मिल जाएगा k की फॉर्म में, और 300y भी मुझे k की फॉर्म में मिलेगा, और यहाँ पे k है, सब सॉल्व हो जाएगा। तो 300x की वैल्यू निकालिए यहाँ से जरा, 948k plus 120, राइट, माइनस में 300y निकालते हैं, वो तो दे ही रखा था ये, 725k minus 146 into twenty five is equal to है 600k। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई और कर लीजिए, करते हैं, कितना होगा, 948 में से 725 माइनस करिए तो ये हो जाएगा 223k, ठीक है। यहाँ पे 120 पड़ा है एक तो, और 146 की 25 से इंटू करना, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो 146 को 25 से इंटू करना है, तो इसको हम लिख सकते हैं 100 प्लस 25, 100 से इंटू करना आसान है, प्लस 25 से, सॉरी 25 से ही करना था, तो हम इसको क्या लिखेंगे, हम इसको लिखेंगे 100 बाय 4, ठीक है। तो इसको 2 पे कैंसिल कर लेते हैं, 7300 बाय 2, यानी कि ये हो गया हमारा थ्री सिक्स, बहत्तर सौ होता तो 3600 और 100 और है तो 3650 हो गया, राइट। बस इतना ही है ये प्लस का, और उधर है 600 के, शायद यही होगा, ये 73 इंटू हंड्रेड अपॉन टू, यहाँ पे यही बन रहा है हमारे पास। तो यहाँ पे हमने एक चीज मिस कर दी, यहाँ पे प्लस 120 भी पड़ा है। अब देखिए 600 में से ये 223 माइनस करेंगे तो आपको मिल जाएगा 377 के इज इक्वल टू, ये दोनों ऐड होके हो जाएगा 3770, ये पूरा पूरा कैंसिल हो गया। तो k का वैल्यू आपके पास आ गया 10, 10 पे कैंसिल हो गया। अगर k का वैल्यू 10 आ गया फिर आप सारी चीज निकाल सकते हो। एक तो देखो x माइनस वाई की वैल्यू आपके पास 20 आ गई थी, 2 इंटू टेन आ जाएगा यहाँ से, x माइनस वाई की वैल्यू 20। अब आपको निकालना तो x है वैसे, तो उसकी जरूरत नहीं है, आप सीधा x वाले पुट करो। एक ये रिलेशन था जहां पे k और x था, इससे x निकल जाएगा। K आपका 10 आया तो ये कितना हो गया 790 is equal to twenty five x minus ten, minus ten को इधर ले आओ तो ये 800 हो जाएगा is equal to twenty five x. X का वैल्यू यहां से आपको मिल जाएगा कितना, 32, डिवाइड करके निकालना क्या है, इनिशियल अमाउंट ऑफ बी वो था 13x, तो 13 इंटू आपका ये 32, ये आपका फाइनल आंसर आएगा। तो थर्टीन टू ज़ा twenty six, three thirteen, thirteen into three thirty nine plus two 41, तो 416 जो है आपका फाइनल आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। सो आई होप स्टूडेंट आपको समझ आया होगा। लास्ट में कैलकुलेशन है वो आप आराम से कर सकते हैं। मेन बात था कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, राइट स्टूडेंट। सो इसका आंसर आप खुद से भी ट्राई करिएगा। Student we have best online courses for bank PO, SBI PO के लिए भी और आने वाले एग्जाम के लिए we have super pack course, जिसमें आपको एक्स बैंक पीओ गाइड करते हैं, नॉट फॉर प्री और मेंस। आपको psychometric test, interview, descriptive English की भी तैयारी इसमें कराई जाती है। एंड हमारा बेस्ट ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है। आप SBI PO के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो ले सकते हैं, अगले साल के लिए कर रहे हैं तो हमारा सुपर पैक 2024 बैंक एग्जाम के लिए भी आप ले सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे ग्रुप्स रहते हैं जिसमें आप डाउट पूछ सकते हो, डाउट्स मेल पे भी पूछ सकते हो, डाउट्स वीडियो के नीचे भी पूछ सकते हो, डाउट्स लाइव क्लासेस में भी पूछ सकते हो। डेली लाइव क्लासेस होती हैं। आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की भी क्लास मिलती है, इंटरव्यू की भी गाइडेंस आपको कराई जाएगी। साथ के साथ डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के मॉक टेस्ट मिलते हैं जो आपको पर्सनलाइज आपको उनका फीडबैक मिलता है। एक ऐसी चीज जो आपको कहीं नहीं मिलेगी, वन ओ वन मेंटरशिप, आपके वन ओ वन, अ, सेशंस होते हैं जिसमें आपको गाइडेंस दी जाती है कैसे तैयारी करनी है, और वो हर महीने होते हैं ताकि आप अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर पाओ। स्टार्टिंग लेवल पे आपका एक टेस्ट लिया जाता है, उसके बेसिस पे आपको पर्सनलाइज स्टडी प्लान बना के दिया जाता है और वो हर महीने आपको आगे से आगे बताया जाएगा। सो, ऐसे अमेजिंग फीचर आपको इस कोर्स में मिलते हैं। डेली लाइव क्लासेस हैं तो जरूर जुड़ना, अ, मत भूलिएगा। We try to unfold your potential and we prepare you 50% faster. Right students, subscribe करना है, बेल आइकन दबाना है, कोई वीडियो आपका मिस ना हो जाए। ऐप एंड आप हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं 9205524028। एंड स्टूडेंट हमारा ऐप है उसे आप डाउनलोड कर लीजिए, जहां पे आप सारे टेस्ट ऐप पे भी दे सकते हैं, सारा कोर्स आप ऐप पे भी विजिट कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching it.